KHEL SANSAR कार्यक्रम में सभी श्रोताओं का स्वागत है। श्रोता, KHEL SANSAR कार्यक्रम में हर सप्ताह हम छत्तीसगढ़ के खिलाड़ियों के बारे में बातें करते हैं। श्रोताओं, इस सप्ताह हम बात कर रहे हैं वॉलीबॉल के खेल के बारे में। वॉलीबॉल के खेल के बारे में बात करने के लिए हमारे साथ हैं वॉलीबॉल के अंतर्राष्ट्रीय प्लेयर श्री दीपेश कुमार सिन्हा जी। दीपेश कुमार सिन्हा जी, KHEL SANSAR कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद सर।
दीपेश कुमार सिन्हा जी, सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि आप वॉलीबॉल के खेल से कब से जुड़े हैं और किस तरह आपकी रुचि इस खेल में हुई?
मैं 2007 से मैंने स्टार्ट किया वॉलीबॉल खेलना और तब से लेकर अब तक खेल रहा हूँ और 2010 में मैंने अपना पहला इंटरनेशनल मैच खेला था ईरान में।
जी। हम्म हम्म हम्म।
तो 2010 से और अब तक के मैं कंटिन्यूस ही इंटरनेशनल मैचेस में भाग ले चुका हूँ।
जी।
और इसमें रुचि मेरी मेरी हाइट अच्छी थी स्टार्टिंग से ही।
जी जी।
तो बहुत लोगों ने बोला कि तुमको वॉलीबॉल या फिर बास्केटबॉल खेलना चाहिए। मैंने कुछ कुछ दिन बास्केटबॉल भी ट्राई किया, लेकिन मुझे उसमें उतनी रुचि लगी नहीं।
जी।
लेकिन जब मैंने वॉलीबॉल स्टार्ट किया तो मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग गेम लगा और मुझे पसंद आया, तब से मैं फिर वॉलीबॉल खेलना स्टार्ट किया।
जी। जी जी जी। दीपेश कुमार सिन्हा जी, चूँकि 2010 से आप वॉलीबॉल के खेल से जुड़े हुए हैं, तो 2010 से लेकर के अभी जो 2022 तक का समय है, इस बीच आपने वॉलीबॉल के खेल में कहाँ कहाँ कितने मैच खेले और कितने पदक अभी तक आपने जीते हैं?
2010 से लेकर अब तक मैंने बहुत सारी कंट्रीज़ में गया खेलने, लगभग 22 या 23 कंट्रीज़ में जाकर खेल चुका हूँ मैं।
जी।
और मेरे पास तीन पदक हैं।
जी।
एक गोल्ड मेडल अभी हाल ही में मिला है और एक सीसेल्स में भी गोल्ड मेडल मिला था हमें सीसेल्स में।
जी। जी।
और एक नेशनल गेम्स में जो कि मैं राजस्थान की टीम से खेला था, वहाँ पे हमें ब्रॉन्ज़ मेडल मिला था मुझे।
हम्म। जी। हम्म।
तो ऐसे मैं बाईस तेईस कंट्रीज़ में जाकर खेल चुका हूँ और अपना गेम दिखा चुका हूँ।
तो ये जो तीन मेडल्स आपने प्राप्त किए हैं, ये तीन मेडल्स कौन कौन से हैं?
दो गोल्ड मेडल है और एक ब्रॉन्ज मेडल है।
जी, एक ब्रॉन्ज मेडल है। तो ये जो दो गोल्ड मेडल जीते हैं, ये ये प्रतियोगिताएँ कहाँ कहाँ हुई थी?
एक सीसेल्स में हुआ था 2015 में, वहाँ पे तीन टीमें थी सीसेल्स की और एक उसकी इटली की टीम आई थी तो हम तीनों की टीमों के बीच में मैच हुआ था।
जी। जी। हम्म। जी।
तो इसमें प्रथम स्थान मिला था हमारी टीम को। और साउथ एशियन गेम्स जो है 2019 में अभी हाल ही में हुआ नेपाल में, वहाँ पे हमको गोल्ड मिला, काठमांडू।
जी। जी। काठमांडू में। तो इस तरह से दीपेश कुमार सिन्हा जी ने बताया कि किस तरह इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय वॉलीबॉल प्रतियोगिता में भाग लेकर के किस तरह भारत के लिए पदक जीते हैं। तो दीपेश कुमार सिन्हा जी, कार्यक्रम में हम आगे बढ़ेंगे और आपसे ये जानना चाहेंगे कि वॉलीबॉल के खेल के क्या नियम हैं, उसे किस प्रकार खेला जाता है। वॉलीबॉल के खेल में प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं और इसको किस तरह खेला जाता है?
एक टीम में चौदह प्लेयर रख सकते हैं।
हम्म।
उसमें छः प्लेयर जो होते हैं मेन प्लेयर, उनको पहले मौका दिया जाता है अंदर खेलने के जाने के लिए और इसमें दो लिबरो खिला सकते हैं।
जी। जी।
लिबरो की भूमिका ये होती है कि आप टीम में डिफेंस और रिसीव के करने के लिए होते हो, बॉल कलेक्शन के लिए।
जी।
तो इसमें जो मेन जो सिक्स टीम होती है वो पहले उतरती है ग्राउंड में हर दोनों टीमों में।
हम्म। हम्म।
अगर उसमें से किसी ने थोड़ा खेल नहीं पाए तो फिर जो बाकी के प्लेयर जो होते हैं बचे होते हैं, जो बाकी के छः प्लेयर और होते हैं लिबेरो को छोड़ के, उनमें आप चेंजेस कर सकते हैं उनकी जगह सब्सटीट्यूशन में।
हाँ। बिल्कुल। हम्म हम्म।
और इसमें सिक्स जोन होते हैं एक कोर्ट में, one zone, two zone, three zone, four zone, five zone, six zone.
जी। हम्म।
इसमें फ्रंट की जो साइड होती है, फ्रंट में नेट के पास जो एरिया होता है उसमें टू जोन, थ्री जोन और फोर जोन होता है।
जी। जी।
तो ऐसे, और मेरी भूमिका होती है गेम में मिडिल ब्लॉकर की।
जी।
तो हमारा काम होता है कि हमको जो अपोनेंट से जो स्पाइक्स आ रहे हैं, अटैक आ रहे हैं, जो बॉल उधर से इधर क्रॉस है, उनको ब्लॉक करने का काम होता है ताकि हमारे टीम की तरफ ना आ सके बॉल।
हम्म। जी जी जी। जी। दीपेश कुमार सिन्हा जी, अब मान लीजिए किसी खिलाड़ी को जीतना है, उसे किस तरह इसमें जीत हासिल करनी पड़ेगी?
इस गेम में सेट्स में होते हैं गेम, मतलब फाइव बेस्ट ऑफ फाइव होता है।
जी। जी। जी जी।
अगर कोई टीम तीन सेट ही कंटिन्यूसली जीत गई तो वो गेम जीत जाता है।
जी।
इसमें तीन सेट जीतने होते हैं।
हाँ। जी।
अगर दोनों टीमों ने दो दो सेट जीता है, पच्चीस पच्चीस पॉइंट का एक सेट होता है, जिसने पच्चीस पॉइंट पहले बना लिया वो एक सेट जीत जाता है।
हाँ। जी।
तो अगर दोनों ही टीमों ने दो दो सेट जीत ली तो जो लास्ट का जो सेट होता है, फिफ्थ सेट, वो फिफ्टीन पॉइंट का खेला जाता है।
जी। हाँ। हम्म। जी। ये तो हुई बात कि वॉलीबॉल के खेल के क्या नियम है और उसे किस तरह से जीता जाता है। दीपेश कुमार सिन्हा जी, कार्यक्रम में हम आपसे ये जानना चाहेंगे, वॉलीबॉल के खेल का छत्तीसगढ़ में क्या स्थिति है और अभी तक छत्तीसगढ़ के खिलाड़ियों ने कितने पदक जीते हैं?
छत्तीसगढ़ का वॉलीबॉल में अभी स्थिति ये है कि आप इंडिया में एट्थ या नाइन्थ रैंक में हैं अभी।
जी।
और अभी तक के सीनियर नेशनल में अभी तक के कोई छत्तीसगढ़ टीम को अभी तक के पदक नहीं मिला है।
जी।
और स्थिति की बात यह है कि यहाँ पे उतनी सुविधाएँ जो होती है, एक प्लेयर्स को जो सुविधाएँ मिलनी चाहिए वो मिल नहीं पा रही है, जॉब नहीं मिल पा रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी।
इस वजह से जो यहाँ के अच्छे प्लेयर्स हैं वो बाहर जाकर जॉब कर रहे हैं।
जी। भारत में या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे छत्तीसगढ़ के खिलाड़ियों ने, आपने तो खुद छत्तीसगढ़ के साथ साथ भारत का प्रतिनिधित्व अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किया है, तो और कौन से ऐसे खिलाड़ी हैं जो हमारे छत्तीसगढ़ से जो अभी वॉलीबॉल से जुड़े हुए हैं और वो अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं?
अभी मेरे बाद शिखर सिंह भिलाई का है, एशियन चैम्पियनशिप हुआ था म्यांमार में, वहाँ पे सिल्वर मेडलिस्ट रहा है वो, जो भारतीय टीम में सिल्वर मेडलिस्ट रही है।
जी जी।
तो काफ़ी अच्छा गेम है उसका, काफ़ी आगे तक जा सकता है।
वॉलीबॉल की खेल की स्थिति अगर छत्तीसगढ़ में देखें तो क्या कोई संस्था इस तरह की मदद करने की, जैसे साई जैसी संस्था, क्या छत्तीसगढ़ में वॉलीबॉल के खेल को प्रशिक्षण इस तरह से मदद करती है?
जी बिल्कुल है, ये भिलाई में है, जो भिलाई स्टील प्लांट है बीएसपी, वहाँ पे प्लेयर्स हैं, वॉलीबॉल के प्लेयर्स वहाँ पे प्रैक्टिस करते हैं।
जी। जी। जी।
उनको पूरा ग्राउंड दिया जाता है, बॉल्स दी जाती हैं, जितने इक्विपमेंट्स होते हैं वो सारे कुछ सुविधाएँ दी जाती है ताकि आप प्रैक्टिस कर सकें।
जी।
और मैं खुद वहाँ पे रह के प्रैक्टिस किया हुआ हूँ। तो भिलाई स्टील प्लांट की जो संस्था है वो करती है।
जी जी जी।
साई यहाँ भी है, sports authority of India Raipur में, वहाँ प्रैक्टिस होती है, वहाँ पे जाते हैं प्लेयर्स।
हम्म हम्म।
और तो ऐसी कोई, और सप्रेशाला ग्राउंड है यहीं रायपुर में ही, वहाँ पे भी प्लेयर्स जाते हैं, वहाँ भी प्रैक्टिस होती है, काफ़ी अच्छा प्रशिक्षण मिलता है।
आ, ये रायपुर में। जी। जी जी। तो दीपेश कुमार सिन्हा जी, मुझे इस वॉलीबॉल के खेल में भाग लेना है या प्रशिक्षण लेना है, तो क्या इसमें कोई ऐसा आयु का भी कोई बंधन होता है कि ये न्यूनतम उम्र की सीमा इतनी है?
जी इसमें बहुत सारे इवेंट्स होते हैं, अंडर फोर्टीन होते हैं, अंडर एटीन होते हैं, अंडर ट्वेंटी वन होते हैं।
जी।
तो उसमें एज लिमिट यही रहता है, अगर अंडर ट्वेंटी वन है तो इक्कीस साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, अंडर फोर्टीन है तो चौदह साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
हम्म। जी।
तो ऐसे लिमिट्स भी होते हैं, ऐसे गेम होते हैं, जूनियर नेशनल होते हैं, यूथ नेशनल, यूथ नेशनल जो होते हैं अंडर ट्वेंटी वन जो हैं वो खेल सकते हैं। और सीनियर की बात करें तो सीनियर में तो आप अब जो गेम जिसका अच्छा है वो कोई भी खेल सकता है।
जी। जी। तो इस तरह से दीपेश कुमार सिन्हा जी ने बताया कि किस उम्र में और किसने उम्र के अंडर में खेला जा सकता है। तो दीपेश कुमार सिन्हा जी, अगर मैं आपसे ये जानना चाहूँ कि कोई खिलाड़ी अगर प्रशिक्षण लेना चाहे तो छत्तीसगढ़ में देखा जाए तो पूरे छत्तीसगढ़ में कहाँ-कहाँ प्रशिक्षण वॉलीबॉल के लिए प्राप्त कर सकते हैं?
पंत स्टेडियम भिलाई सेक्टर वन में है, वहाँ पे आप प्रशिक्षण प्राप्त कर सकते हैं।
जी। जी।
और सप्रेशाला रायपुर में जो ग्राउंड है वहाँ पे प्रशिक्षण मिलता है।
जी। हम्म।
साई है स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ़ इंडिया, लेकिन साई के लिए आपको पहले ट्रायल देना पड़ता है। वो पूरे ऑल ओवर इंडिया से ट्रायल देने आते हैं बच्चे, जो बेस्ट होता है उसको रखा जाता है वहाँ पे।
जी जी। जी। तो मतलब यानी कहने का मतलब साई में जो चयन होगा वो ऑल इंडिया लेवल पे होगा।
हम्म। हम्म।
जी। श्रोताओं, अभी हम खेल संसार कार्यक्रम में बात कर रहे हैं दीपेश कुमार सिन्हा जी, जो कि अंतर्राष्ट्रीय वॉलीबॉल खिलाड़ी हैं। तो दीपेश कुमार सिन्हा जी, कार्यक्रम में अब हम आगे बढ़ें और आपसे ये जानना चाहते हैं कि जैसा कि आपने बताया 2020 में चाइना में ओलंपिक लीग में आपने भाग लिया था। हम चाहेंगे कि आप अपने श्रोताओं से उस खेल के बारे में और आपने वहाँ पे भाग लिया, वो आपका अनुभव कैसा रहा?
वो जो हम मैच खेलने गए हुए थे ओलंपिक से पहले जो क्वालिफायर राउंड होता है ना, उसमें अगर आप क्वालिफाई करोगे तो ही आप ओलंपिक के लिए क्वालिफाई हो सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो उससे हम कुछ ही एक मैच के कारण चूक गए, नहीं तो फिर इंडियन टीम भी क्वालिफाई कर सकती थी।
जी। हम्म
तो एक्सपीरियंस उतना अच्छा नहीं रहा था वहाँ का, क्योंकि हम कर सकते थे क्वालिफाई लेकिन नहीं कर पाए। तो उस चीज़ का है हमें अभी भी दुख है, क्योंकि ओलंपिक जो स्पोर्ट्स में होता है वो एक महाकुंभ होता है, उसमें वर्ल्ड के सारे प्लेयर्स आते हैं, अच्छे अच्छे प्लेयर्स।
हम्म हम्म।
तो वहाँ ओलंपिक खेलना, ओलंपिक में जाके अपने कंट्री के लिए खेलना एक अलग ही जुनून होता है प्लेयर्स के लिए, वो हर किसी का एक सपना होता है।
जी। जी। जी।
तो वहाँ पे हम चाइना गए हुए थे खेलने के लिए, तो क्वालिफायर राउंड, तो हम बहुत ज़्यादा जोश में थे, लेकिन वहाँ पे फिर हार के आए तो फिर काफ़ी दुख हुआ हमको कि हम कर सकते थे।
जी। जी।
तो उतना अच्छा एक्सपीरियंस नहीं रहा था वहाँ का हमारा।
जी। चूँकि देखा जाए तो हार और जीत खेल में ये दो ही पड़ाव होते हैं, या तो हम जीत सकते हैं या हम हार सकते हैं।
जी जी जी।
हार से निराश होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हार हमें सिखाती है कि हमें और मेहनत करना है। उसी तरह आपने चाइना के ओलंपिक लीग में भाग लिया, ये हमारे लिए काफ़ी गर्व का विषय है। तो दीपेश कुमार सिन्हा जी, कार्यक्रम में चलते चलते अब हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि चूँकि हम छत्तीसगढ़ के बारे में बात करें तो वॉलीबॉल के खेल का छत्तीसगढ़ में स्थिति कैसी है और छत्तीसगढ़ में इस खेल के विस्तार के लिए और क्या-क्या किया जाना चाहिए आपके विचार से?
अभी स्थिति छत्तीसगढ़ में वॉलीबॉल की तो लगभग ठीक सी है। इंडिया में छत्तीसगढ़ का जो रैंक है वो एट्थ या फिर नाइन्थ पोजीशन में है, और अभी काफ़ी सारे टीम्स आते हैं वहाँ, thirty five thirty six team आती है नेशनल में हिस्सा लेने के लिए।
जी। जी।
तो वहाँ पे एट्थ या नाइन्थ रैंक होना भी छत्तीसगढ़ के लिए ये इसलिए ठीक है क्योंकि प्लेयर्स इंडिविजुअली बेशक बहुत अच्छे हैं यहाँ के।
जी। जी जी।
मैंने ऑब्ज़र्व किया, बाहर भी जाकर मैं खेला हुआ हूँ तो मैंने ऑब्ज़र्व किया है कि छत्तीसगढ़ के जो प्लेयर हाइट हाइट भी है यहाँ पे छत्तीसगढ़ में, बहुत लोगों की हाइट अच्छी है।
हम्म। हम्म।
लेकिन सुविधाएँ की बात की जाए तो जो बाहर जो टीमें हैं, केरल की है, हरियाणा की टीमें हैं, तो यहाँ पे कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटी में प्लेयर्स को एडमिशन दिया जाता है, फ्री एडमिशन उनके कॉलेज के नाम से खेलने के लिए।
जी। जी।
वहाँ प्रैक्टिस दी जाती है, अच्छी प्रैक्टिस मिलती है, अच्छी डाइट मिलती है, रहने की व्यवस्था मिलती है, पढ़ाई मिलती है।
हम्म हम्म। जी।
तो इस वजह से वहाँ पे क्या है, स्पोर्ट्स ग्रोथ कर रहा है वहाँ की स्टेट के लिए, तो वो रिजल्ट भी दे रहे हैं।
जी। हम्म हम्म।
लेकिन ऐसी सुविधाएँ छत्तीसगढ़ में मैंने अभी तक किसी कॉलेज में नहीं देखी है कि स्पोर्ट्स पर्सन कोई है उनको अलग से ट्रायल रखा जाए, एक एकेडमी जैसा माहौल हो जाता है, हॉस्टल में रहने दिया जाए, आप उनको डाइट दो, प्रैक्टिस कराओ, आप कॉलेज के नाम से खेलेंगे, आपके कॉलेज का नाम रोशन होगा, क्या पता आगे चलकर वो भी एक इंटरनेशनल प्लेयर बन जाए।
जी। हम्म हम्म। बिल्कुल। तो किस तरह दीपेश कुमार सिन्हा जी ने बताया कि वॉलीबॉल के खेल में और क्या किया जाना चाहिए। कार्यक्रम के समापन से पहले हम चाहेंगे कि आप वॉलीबॉल खेल के प्रशंसकों, उनके लिए आप कुछ संदेश दें।
मेरा संदेश यही है कि वॉलीबॉल गेम ही नहीं, ये है कि आप बेशक आप एक स्पोर्ट्स ज्वाइन करिए, एटलीस्ट आप अपने लाइफ में किसी गेम, चाहे वो आउटडोर गेम हो, इंडोर गेम हो, ये आपके लाइफ को बहुत अच्छी बनाते है, आपको डिसिप्लिन में रहना सिखाती है, टाइम का पंक्चुअल होना सिखाती है, सीनियर्स का रिस्पेक्ट करना सिखाती है, किसी चीज़ से मतभेद करने को नहीं।
हम्म। जी।
और ये होता है स्पोर्ट्स में एक खास बात ये होती है कि आपको सेल्फ डिपेंड होना सिखाती है और आपको स्पोर्ट्स से आप नशे से मतलब से दूर भी रखती है, जो कि आजकल का जनरेशन है वो काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्व होता जा रहा है इसमें।
बिल्कुल। बिल्कुल। जी। नशे में।
तो स्पोर्ट्स एक ऐसा चीज़ है कि आपको नशे से भी दूर रखेगी, बुरी चीज़ों से दूर रखेगी, आपको बिज़ी रखेगी स्पोर्ट्स में, आपके लिए हेल्थ के लिए अच्छे होंगे, अच्छे होंगे।
जी।
तो ये है कि आप बेशक है कि मेरा ये कहना है कि आप बिल्कुल जो भी है गेम हो सके वो आप अपने लाइफ में इन्वॉल्व कीजिए।
जी, बहुत अच्छी बात आपने बताई है दीपेश कुमार सिन्हा जी। श्रोताओं, वॉलीबॉल के खेल के संबंध में अभी हम बात कर रहे थे छत्तीसगढ़ रायपुर के अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी श्री दीपेश कुमार सिन्हा जी से। दीपेश कुमार सिन्हा जी, खेल संसार कार्यक्रम में आप हमारे साथ आए, अपने श्रोताओं के साथ अनुभव और इतनी सारी बातें साझा की, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you so much sir.
KHEL SANSAR कार्यक्रम से अब हमें यही अनुमति दीजिए। नमस्कार।